नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राष्ट्र न्यूज़ और मैं हूं रमेश गर्ग। दिन भर की तमाम खबरों के बीच आज सबसे बड़ी खबर जो सुर्खियां फिर बनी हैं वह अतीक अहमद पार्ट टू। अतिक अहमद को फिर से प्रयागराज ले जाया जा रहा है। यूपी पुलिस साबरमती जेल पहुंची है और जिस जेल में उसे रखा गया है, जिस बैरक में उसे रखा गया है, वहां से उसको प्रयागराज ले जाने के लिए सारी फॉर्मेलिटीज़ की जा रही हैं। दोपहर बाद ये सारी फॉर्मेलिटीज़ होने के बाद अतिक अहमद को राजस्थान के रास्ते से प्रयागराज ले जाया जाना है। गुजरात से जब अतिक अहमद शुरू होगा तो वे सभी रास्ते जो पिछले दिनों देखे गए थे उसी रूट से इसको ले जाया जाना है। देखिए, राजस्थान में यदि अतिक अहमद की गाड़ी प्रवेश करती है तो रतनपुर बॉर्डर के बाद में सबसे पहला जो शहर आता है वह बड़ा शहर उदयपुर है। इसमें खेरवाड़ा, ऋषभदेव प्रसाद ये सारे तमाम रूट हैं जहां पर इस अतिक अहमद का काफिला होकर गुजरेगा। ऐसे में अतिक अहमद की गाड़ी कुछ देर के लिए खेरवाड़ा ऋषभदेव के एरिया में चाय के लिए रोकी जा सकती है और इसी दौरान यहाँ से होते हुए उदयपुर के इस हाईवे से गुजरते हुए ये गाड़ी चित्तौड़ की तरफ बढ़ेगी और कोटा वाले रूट से होते हुए ये राजस्थान का जो रूट है इसको कवर करते हुए प्रयागराज के लिए ले जाई जाएगी। ये तो हमने आपको रूट को लेकर बताया, लेकिन बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड के बाद से जिस तरह से अतिक अहमद का रोल सामने आया है उसी को लेकर अब एक बार फिर माफिया डॉन अतिक अहमद को डर भी सता रहा है। उसकी गाड़ी क्या पलटेगी, क्या बचेगी, क्या एनकाउंटर होगा, क्या ये तमाम सवालों की जो चर्चा है इसी के बीच हम आपको ये कंटेंट पहुंचा रहे हैं और अतिक अहमद से जुड़ा हुआ हर डिटेल आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन अभी की सबसे बड़ी खबर यही है कि उमेश पाल मर्डर मामले में अतिक अहमद को एक बार फिर प्रयागराज ले जाया जा रहा है। इसके लिए तमाम फॉर्मेलिटीज की जा रही हैं और अतिक अहमद का क्या एनकाउंटर होगा, क्या उसकी गाड़ी पलटेगी, ये तमाम अटकलें, तमाम चर्चाएं ये सारी जारी रहेगी। इसी के बीच माफिया डॉन अतिक अहमद को अपना डर ज़रूर सता रहा है। जिस बैरक में रखा है उस बैरक में उसको किसी भी तरह का काम भी नहीं दिया है और उमेश पाल हत्याकांड को लेकर यूपी पुलिस ने जो स्ट्रेटजी बनाई है उसके तहत एक बार फिर माफिया डॉन को प्रयागराज ले जाए जा रहे हैं। इस बार क्या होगा, किस तरह से कुछ होने वाला है, क्या अतिक अहमद की गाड़ी पलट जाएगी, ये सारी बातें लगातार इन खबरों में बनी रहेगी। तमाम बड़ी खबरों के बीच उमेश पाल हत्याकांड को लेकर अतिक अहमद पर एक बार फिर पार्ट टू शुरू हो चुका है। Rashtra News देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करिए ताकि हर स्टोरी कंटेंट आप तक पहुंच सकें। धन्यवाद।